नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. Bihar में कोरोना का कहर जारी है, नए आंकड़े काफी डरावने हैं, ये काफी बेहद खतरनाक रूप लेते जा रहे हैं जो Bihar के लिए सही नहीं है। और इसी को देखते हुए Bihar में आज अधिकारियों की एक हाई लेवल मीटिंग बुलाई गई है, जिसमें मुख्यमंत्री नितीश कुमार भी शामिल रहेंगे। हो सकता है कि Bihar में अब लॉकडाउन बढ़ा दिया जाए। पटना में खासकर यह लॉकडाउन बढ़ाने के संकेत साफ दिख रहे हैं। 10 से 16 जुलाई तक का लॉकडाउन डीएम कुमार रवि ने पटना में घोषित किए थे। इसके अलावे अन्य 15 से 16 जिलों में भी लॉकडाउन की घोषणा की गई थी। लेकिन अब जो पिछले तीन दिनों में जो मरीजों के आंकड़े मिले हैं वो काफी ही भयानक हैं, भयावह हैं, क्योंकि पिछले तीन दिनों में जो मरीजों के आंकड़े मिल रहे हैं वो तीन हजार इक्यानवे हैं। दस जुलाई के बाद से जो तेरह जुलाई की रिपोर्ट शाम को Bihar स्वास्थ्य विभाग ने दी है, उसमें मरीजों की संख्या लगभग सत्रह हजार चार सौ इक्कीस हो चुकी है। और इसी को देखते हुए Bihar सरकार अब जाके सचेत हुई है। सबसे ज्यादा सचेत होने का कारण यह दिख रहा है कि अब Bihar के नेता भी सुरक्षित नहीं है। पहले यह घोषणा की गई थी कि बाहर से जो आ रहे लोग हैं वो श्रमिक हैं या अन्य लोग, वो कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं। लेकिन अब Bihar में ही रह रहे Bihar के नेता, आम जनता की छोड़ दीजिए, वीवीआईपी, उनके घरों तक कोरोना पहुंच गया। मुख्यमंत्री नितीश कुमार के आवास, उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी का स्टाफ और कल अजय आलोक जेडीयू के प्रवक्ता हैं, वो भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए। साथ ही उनके परिवार के कई लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अधिकारियों में भी कोरोना पॉजिटिव पाने की जो आंकड़े हैं वो मिले हैं और इसके अलावा Bihar की जनता तो इससे लड़ ही रही है। ये आंकड़े मिलने के बाद अब Bihar सरकार चुनाव से इतर, जो अब तक चुनाव की तैयारियों में व्यस्त थी, वो अब कोरोना के मामले के बढ़ते संख्या को लेकर एक हाई लेवल मीटिंग में पहुंची है, जहां पर आज हो सकता है मंगलवार को आज कि इसको लेकर पूर्ण लॉकडाउन एक कहा जा सकता है। अभी का जो लॉकडाउन है उसमें कुछ चीजों में छूट दी गई है, लेकिन यह आज जो मिल रही है खबर है उसके अनुसार यह लॉकडाउन की सख्ती बढ़ाई जा सकती है और यह लॉकडाउन की जो तिथि है जो 16 जुलाई को खत्म हो रही थी वो 31 जुलाई तक की जा सकती है, मिल रही है जो खबर है उसके अनुसार। मीटिंग में क्या निर्णय लिया जाता है इससे, इसके संबंध में हम आपसे बात करते रहेंगे और आपको यह खबर पहुंचाते रहेंगे। पटना की स्थिति के बारे में आपको बता दें कि पूरे Bihar में तो आंकड़े सत्रह हजार चार सौ इक्कीस हैं, लेकिन अकेले पटना में, अकेले पटना में कोरोना के जो आंकड़े हैं कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव मरीजों के वो इक्कीस सौ, लगभग इक्कीस सौ हैं, दो हजार संतानवे कल शाम की रिपोर्ट के अनुसार।
अभी जो नई रिपोर्ट है वो नहीं आई है, इसलिए हम आंकड़ों में बढ़ोतरी होनी तय है। कितनी बढ़ोतरी होती है यह देखने वाली बात होगी। पिछले जो कुछ समय से Bihar में स्थिति गंभीर होती जा रही है कोरोना को लेकर, इसको लेकर सरकार पर कई तरह के विपक्ष ने सवाल भी खड़े किए कि टेस्टिंग कम की जा रही थी, अब टेस्टिंग बढ़ी है तो संख्या भी लगातार हजार के ऊपर आनी शुरू हो गई है। यह Bihar के लिए अच्छे संकेत कतई नहीं है। अभी के लॉकडाउन में जैसे कि आप सुबह से छः से दस बजे तक और शाम को चार से सात बजे तक सामान खरीद सकते हैं। कई दुकानों में अभी छूट दी गई है ले और, और परिवहन जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो भी खुले हुए हैं, लेकिन हो सकता है कि जो नया लॉकडाउन लगे उसमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर थोड़ी बहुत प्रतिबंध की बढ़ोतरी की जाए। अब यह देखना होगा कि किन ट्रांसपोर्टों को रोका जाएगा, अगर रोका जाता है तो। Bihar अब खतरे के निशान पर है। यही कहूंगा कि घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। पटना राजधानी में 90 कंटेनमेंट जोन बन चुके हैं। अगर इसको हम अनुमंडल वाइज बांटें तो पटना सिटी में 20 कंटेनमेंट जोन है, दूसरा है पटना सदर, पटना सदर में 34 कंटेनमेंट जोन है, दानापुर में 21 कंटेनमेंट जोन है, मसौढ़ी में 7 कंटेनमेंट जोन है और पालीगंज में 8 कंटेनमेंट जोन है। यानी पटना जिले में 90 कंटेनमेंट जोन बन चुके हैं, जिनमें घरों की संख्या, वो इन जो 90 कंटेनमेंट जोन है उन, उसमें जो घरों की संख्या है वो पंद्रह हजार नौ सौ इक्यासी है, जबकि वहां रहने वाले व्यक्तियों की संख्या चौहत्तर हजार चार सौ छिहत्तर है। अब सो, सोचिए कि जो कंटेनमेंट जोन 90 बने हैं उसमें इतने व्यक्तियों के ऊपर कोरोना का खतरा मंडरा रहा है और Bihar सरकार अभी तक चुनावों में व्यस्त दिख रही थी, अब जाके जागी है जब देख रही है कि मामला हाथ से निकलते जा रहा है, अनियंत्रित हो रहा है। लेकिन आज जो आला अधिकारियों और मुख्यमंत्री नितीश कुमार की बैठक है इस लॉकडाउन को लेकर, Bihar में बढ़ रहे कोरोना की चैन को लेकर, तो उसमें क्या फैसला लिया जाता है यह देखना बड़ी बात होगी। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।